1982 में कामनवेल्थ खेलों के गोल्ड मेडलिस्ट सैयद मोदी की प्रेम कहानी का अंत भी लव, सेक्स, धोखे और अंततः हत्या पर जाकर ठहरती है। भारत के इतने मशहूर खिलाड़ी की हत्या आज भी एक मिस्ट्री बनी हुई है। प्रेम में पागल हुए सैयद मोदी ने परिवार के खिलाफ मशहूर खिलाड़ी अमिता से शादी की थी। जी हां, आज ये Amita singh के नाम से जानी जाती हैं। सैयद और अमिता दोनों ही बैडमिंटन के स्टार प्लेयर थे। सैयद मोदी और अमिता की मुलाकात 16 साल की कम उम्री में हुई थी और वो भी देश में नहीं बल्कि विदेश में हुई थी। दोनों चीन के बीजिंग में आयोजित एक टूर्नामेंट के दौरान मिले थे। धीरे-धीरे दोनों करीब आए, प्यार हुआ, जिसके बाद सैयद और अमिता ने शादी कर ली। सैयद और अमिता की शादी को काफी वक्त बीत चुका था, लेकिन करियर बनाने की चाहत में अमिता ने मां बनने से इनकार कर दिया। धीरे-धीरे दोनों के रिश्तों में प्यार की जगह नफरत का जहर घुलता जा रहा था। साल उन्नीस सौ चौरासी में सैयद मोदी और अमिता की शादी टूटने के कगार पर पहुंच गई थी। इसी दरमियान अमिता मोदी की मुलाकात अमेठी के राजा संजय सिंह से होती है। संजय सिंह और अमिता के बीच कुछ पनपने लगा। दोनों अक्सर मिलने लगे, जिसके कारण सैयद मोदी को शक होने लगा कि संजय का अमिता के साथ अफेयर चल रहा है। वहीं अमिता भी सैयद मोदी से नफरत करने लगी। अमिता पति सैयद मोदी को जलाने के लिए एक डायरी में संजय सिंह के साथ रोमांस की डिटेल्स लिखा करती थी। अमिता जब घर से बाहर चली जाती थी तो सैयद मोदी चुपके से अमिता की डायरी पढ़ते थे और दुखी होते थे। साल उन्नीस सौ सत्तासी में अमिता ने सैयद को बताया कि वो मां बनने वाली हैं। आमतौर पर तो ऐसी बातें सुनकर सभी खुश हो जाते हैं, लेकिन सैयद मोदी के चेहरे पर केवल उदासी थी। सैयद मोदी को शक था कि अमिता के पेट में जो बच्चा पल रहा है वो उनका अपना नहीं बल्कि संजय सिंह का है। 28 जुलाई 1988 का दिन सैयद मोदी की जिंदगी का आखिरी दिन साबित हुआ। उस दौर में सैयद मोदी का कैरियर तूफान पर था। सैयद मोदी प्रकाश पादुकोण जैसे महान प्लेयर को हराकर नेशनल चैंपियन बने थे। स्पोर्ट्स कोटा की वजह से 18 साल की उम्र में ही सैयद मोदी को रेलवे की नौकरी मिल गई थी। बैडमिंटन प्रैक्टिस की बेहतरीन सुविधाओं के लिए सैयद मोदी ने अपने घर गोरखपुर को छोड़कर लखनऊ में पोस्टिंग करा ली थी। 28 जुलाई 1988 की एक शाम सैयद मोदी लखनऊ के केडी सिंह बाबू स्टेडियम से प्रैक्टिस करके घर लौट रहे थे, तभी अचानक दो बाइक सवारों ने सैयद मोदी को रोका। सैयद मोदी जब तक हमलावरों के इरादों को समझ पाते, हमलावरों ने रिवॉल्वर से सैयद मोदी के सीने में 5 गोलियां उतार दी। मौके पर ही सैयद मोदी की मौत हो गई।
मर्डर के समय सैयद मोदी की बेटी सिर्फ दो महीने की थी। सैयद मोदी के मर्डर ने पुलिस के होश उड़ा दिए थे। सैयद के मर्डर का केस सीबीआई को सौंपा गया। सीबीआई ने सैयद मोदी के घर रेड मारकर उस डायरी को हासिल किया जिसमें अमिता संजय के साथ अपने अफेयर की डिटेल्स लिखा करती थी। सीबीआई को उसी डायरी की वजह से सैयद मोदी के मर्डर के पीछे उनकी पत्नी अमिता और संजय सिंह का हाथ होने का शक पैदा हुआ। हालांकि ये आरोप कभी साबित नहीं हो पाए। आगे चलकर अमिता मोदी ने पहले से शादीशुदा रहे अमेठी के राजा संजय सिंह से शादी कर ली। संजय सिंह साल उन्नीस सौ पंचानवे में अपनी पहली पत्नी गरिमा सिंह से अलग हो गए थे।